जय श्री कृष्णा। एक बुढ़िया थी, कार्तिक नहाती। एक बार अपने बेटे से बोली कि बेटा मैं गंगा जी नहाने जाऊँगी। बेटा बोला, माँ क्या क्या सामान चाहिए? माँ ने उसे लड्डू का सामान बता दिया। उसने सामान लाकर अपनी बहू को दे दिया और बोला कि मेरी माँ गंगा जी जाएँगी, लड्डू बना दियो। बहू बहुत चालाक थी। उसने सारा सामान तो घर में बचा लिया और बूर के लड्डू बनाकर सास को दे दिए। बेटा माँ को गंगा जी छोड़ आया। उसकी माँ सुबह चार बजे उठती, नहाती धोती, पूजा पाठ करती और एक पैसा और लड्डू लेकर आसन जमाकर बैठ जाती। भगवान जी महाराज आते और कहते, कांकड़िया कुंड पाऊँगा, माई मोहन लड्डू पाऊँगा। बुढ़िया माई रोजाना एक लड्डू एक पैसा भगवान जी को दे देती। ऐसा करते करते पूरा कार्तिक का महीना निकल गया। पूनों के दिन भगवान जी महाराज आए और बुढ़िया से बोले, बुढ़िया मांग ले, क्या मांगे? बुढ़िया बोली, भगवान जी मेरे पास तो आपका दिया हुआ सब कुछ है। भगवान जी बोले, बुढ़िया कुछ तो मांग ले, अच्छा आंख मीच ले। बुढ़िया ने आंख मीच ली। बुढ़िया सोने की हो गई। झोपड़ी में लात मारी, सोने का महल बन गया। उधर पूनो हो गई, पड़वा हो गई। बेटा बोला, मैं तो अपनी माँ को लेकर आऊं। इतना सुनकर बहू को गुस्सा आ गया। बोली, माँ ही माँ डकारता रहता है, आ जाएगी जब आएगी। बेटा नहीं माना और अपनी माँ को लेने चला गया। गंगा जी पहुंचकर सबसे पूछता डोला कि एक बुढ़िया छोड़कर गया था, एक बुढ़िया छोड़कर गया था। किसी ने बताया कि एक बुढ़िया तो वहाँ सोने की हुई बैठी है। उसने जाकर देखा तो वह उसकी माँ थी और कहने लगा, माँ ये सब कैसे हो गया? माँ बोली, बेटा मुझे तो सब भगवान जी ने दिया है। बेटा बोला, माँ घर चल। उसने मना किया कि मैं तो यहीं रहूँगी, मुझे तो भगवान जी ने दिया है। बेटा बोला, माँ तुझे चलना पड़ेगा। बेटा अपनी माँ को लेकर घर आ गया। बहू अपने पति से लड़ने लगी कि माँ को तो सोने की कर लाया और मेरी माँ को ना करके लाया। पति बोला, अगले साल कार्तिक में तेरी माँ को भी सोने की कर लाऊंगा। अगले साल कार्तिक आया। उसने वैसे ही लड्डू का सामान लाकर बहू को दिया, लेकिन बहू ने अपनी माँ के लिए खूब मेवा घी डालकर लड्डू बनाकर अपनी माँ को दिए।
जमाई उसे गंगा जी पर छोड़ आया। अब उसकी सास सुबह उठती, ना नहाती, ना धोती, ना पूजा, ना पाठ, सुबह सुबह खाने लग जाती। भगवान जी महाराज आते, काकड़िया कुंड काऊँगा, माई मोहन लड्डू पाऊँगा। वो कहती, जमाई के लिए लाए, घी के बनाए, काहे को ना दिखाऊँगी, चुप चुप खाऊँगी। ऐसा कहकर रोज़ाना एक लड्डू गप से खा जाती। ऐसे करते करते पूरा कार्तिक का महीना बीत गया। पूनों के दिन भगवान जी महाराज आए। बुढ़िया बोली, भगवान जी महाराज, मुझे भी ऐसे ही दो जैसे मेरी समधन को दिया। भगवान जी बोले, तूने भी ऐसे ही किया जैसे तेरी समधन ने किया? कुछ तो किया ही था। अच्छा आँख मीच ले। आँख मीचते ही बुढ़िया कुड़ी पे से सूरी हो गई। घाट घाट गुर्राती फिरे। सब बड़े परेशान हो गए। नाव से बाँध दी। उधर पूनो हो गई। बेटी अपनी पति से लड़ने लगी कि अपनी माँ को तो बड़ी जल्दी ले आया, मेरी माँ को ना ला रहा। वो बोला, तेरी माँ को भी ले आऊँगा। गंगा जी पहुंचकर सबसे पूछने लगा कि मैं एक बुढ़िया छोड़कर गया था, मैं एक बुढ़िया छोड़कर गया था। किसी ने बताया कि एक बुढ़िया तो वहाँ सूरी हुई पड़ी है। जाकर देखा तो सास है। सास जमाई को देखकर उसके पैरों में चिपट गई और बोली कि तुम्हारे भगवान जी तो बड़े दोगले पटपीटने हैं, जो तुम्हारी माँ को तो कैसा कर दिया और मुझे कैसा कर दिया। वो बोला, भगवान जी दोगले न हैं, तुम्हारे कर्म दोगले हैं। जैसे मेरी माँ ने किया, मेरी माँ को मिला, जैसा तुमने किया, वैसा तुमको मिला। गाड़ी से बांधकर घर ले आया। उधर बेटी और देवती होते तो बड़े खुश होते, डोल रहे कि मेरी माँ सोने की होकर आती ही होगी। अब नानी तो सूरी हो आई। वो आके अशन पानी लेके पड़ गया। बेटी दौड़ी दौड़ी अपनी माँ को लेने गई। जाकर देखती है तो वहाँ वह सूरी हुई पड़ी है। वो सबसे पूछती डोले कि मेरी माँ का दोष कैसे उतरेगा। फिर किसी ने बताया, कार्तिक नहाने वाली हो, उसके नहाए हुए जल से नहाने से उसका दोष उतरेगा। अगले साल उसने अपनी सास को बड़े प्यार से कार्तिक नहलाया और अपनी माँ को उसके नहाए हुए जल से नहलाया तो उसकी काया कंचन सी हो गई। पूंछ जो पटरे के नीचे दबी रह गई तो पूंछ तो सूरी की ही रह गई, बाकी सारा आदमी देह हो गई। भगवान जी जैसे पहली बुढ़िया को आए वैसे सबको आना, जैसे दूसरी बुढ़िया को आए ऐसा किसी को ना आना, कहते सुनता हर कहते सुनते हुंकारा भरते को। बोलो कृष्ण भगवान की जय।